तो गैस आज की वीडियो में कुछ अलग होने वाला है गैस आज मुझे मौका मिलने वाला है अपनी नली सी गाड़ी को सबसे रहादा गौड लेवल की गाड़ी बनाने का और गैस आप लोग सोच रहे होंगे वो मैं कैसे करने वाला हूँ वो तो guys मुझे भी नहीं पता पर guys यहाँ पर मेरे पास मैं चौप का फोन आया था वो मुझे से बूल रहा था कि जितनी खराब से खराब गाड़ी हो सकती है वो गाड़ी मुझे लेके आनी है और उस गाड़ी के मदद से वो मेरी गौल लेवल की कार बनवाएगा इसलिए guys मैं यहाँ पर अपनी सालो परानी कार लेने आया हूँ guys यहाँ पर मैंने एक कार पार्क की थी guys यह तब की बात है जब मैं एक गैंक सर हुआ कलता था मेरे पीछे guys green gang पढ़ गई थी उनसे बचने के लिए मैं यहाँ पर आ गया था guys उन लोगों ने मेरे उपर बहुत यहाँ खतरना गोली बारी की फिर भी guys मैं बच गया guys मैंने गाड़ी को यहीं कहीं तो पार्क किया था अरे guys वो रही अरे guys वही है मेरी कार यहाँ पर इसके टायर एकदम पंचर है अरे guys ही क्या यह कौन है अबे मैं कौन हूँ अबे तुने चमन चमपूदा गैंस्टर को नहीं बचाना क्या अरे तुम्हारा नाम तो कहीं सुना सुना सा लग रहा है मुझसे तुम्हें क्या काम है अबे यह गाड़ी मेरी है अरे क्या अरे नहीं नहीं बाई साब यह गाड़ी तो मेरी है पांच साल पहले मैं ही इस गाड़ी को यहाँ पर छोड़के गया था अबे याल तो तु मेरी जमीन पर क्यों छोड़के चला गया अपनी गाड़ी को आप तो तुझे यहाः पैसा देना पड़ेगा अरे किस बात का पैसा अबे गाड़ी का पैसा जो गाड़ी मेरी जमीन पर ख़ड़ी है वो मेरी ही है अबे चमनचम्पू की गाड़ी में कैसे बढ़ ग numer तो अरे अभी बताता हूँ ये ले अबे अबे यारी है क्या चमन चम्पू का उसी की जमिन पर ठोकता है गाइस जब से आपका बाई फ्रेंकलिन क्या शरीफ हुआ ये चम्पू पंपू भी गेंगसर बन गए खेर गाइस इनको छोड़ते हैं मुझे तो गैस इस नली सी गाड़ी को गाड़ लेवल की गाड़ी बनाना है वैसे गैस इस गाड़ी की हालत हमेशा से ऐसी नहीं थी मैंने आपको बताया ना एक गैंग मेरे पीछे लग गई थी उस गैंग ने ही इस गाड़ी की हालत ऐसी कल दी है और गैस आपको तो पताई है कि जब मेरे पीछे कोई लग जाता है तो मैं कितनी खतरनाक वाले ड्राइविंग करता हूँ गैस मेरे ड्राइविंग की वज़ा से और उन गुंडों की गोली बारी की वज़ा से मेरे इस गाड़ी के हालत ऐसी हो गई अबे यार देखके चलावे अरे गैस ये कौन है अबे ज़ाड़ वंगा नहीं मैं तुझे अरे दोस्तों लगता है इसने पी रखी है खुद उल्टा गाड़ी लेके आ रहा है और मुझे बोल रहा है देखके चला ले ये ले अबे अबे यार यार क्या हो गया अरे यार कोड़े बे अरे गैस इसने भी पी हुई है अरे यहाँ पर सारे लोग पी के याते हैं क्या अरे गैस ही क्या ये गाड़ी वाले तो भग गया अबे मैंने वाले अरे दोस्तों जो टली हो गया गैस मुझे तो लगता है ये जगाई खतरनाक है गाइस आज सुबह से मुझे अजीए बजीब लोगी मिल रहे है पहले गाइस वो जमीन वाला मिल गया जो कि मेरी गाड़ी को अपनी गाड़ी बता रहा था और गाइस अभी ये दोनों बेवकूफ मिल गए अभी गाइस मेरा भौध ये दिमाग खराब हो रहा है मुझे जल्दी से चॉप के पास में चलना चाहिए और अपनी गाड़ी को बनाना चाहिए गौड लेवल की कार वैसे गाइस इस गाड़ी के टायर एकदम पंचर है और गाइस ब्रेक और एक्सलेटर भी ठंक से काम नहीं कर रहे है इस गाड़ी को गाइस कंट्रोल करना भोद्याद मुश्किल है पता नहीं गाइस कैसे मैं इसको ले जा पाऊंगा वैसे गाइस चॉप ने यहीं कहीं का एड्रेस दिया था अरे चॉप कहाँ पे हो तुम अरे गाइस यह क्या यहाँ पे तो गाइस एक रैम पहे लगता है गाइस इसी वाले रैम की मदद से हम अपनी कार को गौड लेवल की कार में अपग्रेड करेंगे तो गाइस चलो रैम के पास मैं ही चलता हूँ लगता है गैस चॉप वहीं पर खड़ा है गैस बड़ी मुश्किल से मैं इस गाड़ी को यहां तक लेकिया पाया हूँ तो चॉप कैसे हो तुम अबे कलुए मैं तो एकदम ठीक हो तो क्या तु सबसे एदा खटारा वाली गाड़ी ले आया अरे यार हाँ चॉप वह देखो अबे यार कलुए यह तो वही गाड़ी है जिसमें हम ग्रीन गैंग के बंदों से बचके भाग रहे थे और उन लोगों ने हमको पकड़ लिया था और फिर उन लोगों ने तो इनमें बहुत देदा माल लगाई थी फिर तो उनके पैरों में गर गया था अरे चॉप चुप हो जाओ अब एक कलुए मैं की चुप हो जाओ और तुने उनसे माफी भी मांगी थी और हाथ भी जोड़े थे अरे दोस्तों आप लोग इसकी बातों पे धान मत देना ये एकदम छुट बोल रहा है लिके जाओंगा मेरी गाड़ी कनवर्ट हो जाएगी गौड लेवल की कार में तो गाइस क्या आप सब लोग तयार हैं अब यार हम तो तयार है तो गाड़ी को जल्दी से कनवर्ट कर अरे ठीक हो चॉप अरे गाइस यह क्या हो रहा है अरे गाइस मुझे तो यहाँ पर एक सेडान मिली है यह सेडान मुझे गौड लेउल की कार थो किसी एंगल से नहीं लग रही है अब यार कल्वे तो चेक भी कर सकता है कि यह गौड लेवल की कार है या नहीं अरे चॉप वो कैसे अब यार इस रैम पे चड़ाके God level की कार इस रैम पे आराम से चड़ जाएगी अरे इच्छा चॉप पर गैस ये वाली कार तो रैम तक पहँच भी नहीं पा रही है गैस ये पकका God level की कार नहीं है मुझे गैस दुबार अशिस वाली कार को पोर्टल में से निकालना पड़ेगा अब यार हाकल वे इस वाली कार को भी पोर्टल में से निकाल देखते हैं अब हमें कौन सी वाली कार मिलती है अरे आर्च अब ठीक है दोस्तों तो त्यार हो जाएए एक और अपग्रेड के लिए अरे गैस यहां पर तो मुझे थोड़े को एक बार रैम पे ले जाके ज़रूर टेस्ट करूंगा अब यार हाकल वे हर एक कार को रैम पे ले जाके टेस्ट कर क्या पता वही गौड लेवल की कार हो अरे चौप इसके तो गौड लेवल को होने की कोई मुईदी नहीं है फिर भी गैस मैं यहां पर टेस्ट करता पर guys ये भी fail है guys ये भी God level की car नहीं है guys पता नहीं मुझे God level की car कम मिलेगी क्यों चब तुम्हें क्या लगता है अभ यार कल गुए तुछे कभी नहीं मिलेगी क्योंकि तुह एक नंबर का बेवकूफ है अरे गाइस क्या बोला अपने मालक को तुमने बेवकूफ बोला अब यार अब यार लगता है फैंगल गुसा हो गया फिर से मुझे पीज़ा बर्गर की मनाकल देगा अब मालक सॉरी सॉरी मैं तो बस मजाग कर रहा था अरे हाँ चॉप ठीक है ठीक है गैस मैंने यहाँ पर दुबारा ट्राय कर लिया पर गैस यह वाली कार रैम तक पहुँच भी नहीं पा रही है गैस मैं इस कार को दुबारा से यहाँ पर लेके आ चुका हूँ और गैस दुबारा से हम लोग गुसंगे पोर्टल में और guys देखते हैं अभी हमें कौन से वाली कार मिलती है तो guys यह में चला अरे guys यहाँ पर मुझे कोई sports कार मिली है guys यह लगता है ordy R8 है guys यह वाली कार बहुती तरह खतरनाक है कहीं यही तो नहीं गौर्ड लेवल कार अब ब्यार कल वे ऐसा नहीं हो सकता अरे चाप क्यों नहीं हो सकता अब यार कल वे ये मुझे गाड लेवल की कार नहीं लगती अरे अच्छा तो दोस्तों मैं यहाँ पर एक और बार ट्राय करूँगा मुझे लगता है गाइस पिछली बार मुझे ही कुछ गलती हो गई थी अरे गाइस ये देखो अब यार कल वे ये क्या ये तो पहुची नहीं पा रहे है अरे यार चाप पहुच तो गई अब यार हाँ पर इसका पीछे का बंपर टूड़ गया अरे चलो कोई बात नहीं दोस्तों अब तो मैं स्कूपर पहुचा के रहूंगा अरे गैस पर ये क्या ये गाड़ी तो पीछे जाने लग गई गैस इंजन अपनी पूरी की पूरी पावर लगा रहा है फिर भी गैस ये गाड़ी पीछे ही जा रही है अब यार कल वे मैंने तो बुलाई था ये वाली गाड़ी गौड लेवल कार नहीं है अरे अच्छा चॉप ठीक है गैस मुझे नहीं लगता अब ये गाड़ी उपर जा पाएगी फिर भी गैस मैं एक और ट्राय करूँगा पीछे से लाके अरे गैस ये क्या गैस सच मैं ये वाली गाड़ी गौड लेवल कार नहीं है अरे यार चॉप ये वाली कार तो गौड लेवल कार नहीं निकली अब यार तो इंतिजार गिसका कर रहा है इसको भी वहाँ पे पोर्टल में गुसा दे अरे चॉप पर मैं इसको पोर्टल तक लेके कैसे जाओं गैस यहाँ पे मैंने इस गाड़ी के पूरे के पूरे टायर घिस दिये उसकी वज़ा से ये वाली गाड़ी पंक्चर हो गई अरे गैस ये क्या ये पोर्टल में समुझे कौन से गाड़ी मिली है अरे गैस ये क्या ये तो गैस मिस्टर बीन की कार है अरे गाइस वा गाइस आप लोगों को पता है पचपन में मैं बहुत यहादा मिस्टर बिन देखा करता था आज गाइस मेरी पुरानी यादे ताजा हो गई और गाइस यह रहा टेडी वैसे गाइस यहाँ पे कार यूपर सोफा क्यों रखा हुआ है खैर गाइस मुझे क्या करना अभी गाइस देखते हैं यह गाइस यह गाड़ी रैम तक पहुँच पाती है कि नहीं गाइस यह बस लेंड करने ही वाली है और गाइस यह देखिए मैंने यहाँ पे गाड़ी को लेंड कर दिया और guys ये वाली गाड़ी मुझे काफी से दमदार भी लग रही है guys देखने से ये गाड़ी एकदम हलकी सी लगती है पर guys सच में ये बहुत दमदार है अरे guys जी क्या ये भी पीछे जाने लगी पर guys ये गाड़ी बहुत दमदार जल्दी पलट जाती है guys अब तो मुझे पता चल गया कि ये वाली गाड़ी गौड लेवल की कार नहीं है फिर भी guys मेरा इस गाड़ी को रखने का मन कर रहा है क्योंकि guys ये मेरे फेवरेट कार्टून मिस्टर बीन की कार है पर guys क्या करूं गाड़ लेवल की कार लूँ या फिर इसकी कार को रख लूँ अब यार कल वे तो गाड़ लेवल की कार को लियो इस वाली कार को वापस भेज दे अरे यार हाँ दोस्तों इस वाली कार को मुझे मिस्टर बीन के पास में वापस भेज़ देना चाहिए वैसे भी गैस किसी की कार को लेना अच्छी बात नहीं है अब यार हाँ मिस्टर बीन को बहुत देखी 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 सी लगती है अरे चॉप गारी को छोड़ो ये मेरे पीछे भूत कहां से लग गए अरे गर्स भाग मा पड़ेगा अब यार कलोए वो भूत तेरा पीछा कर रहा है अब यार कलोए मज़े किला छोड़के मज़े भी ले चल अरे दोस्तों ये भूत तो हमारे आगे पीछी है अरे कैसी क्या मैं एक जगा रुग गया तो ये भी एक जगा रुग गय अरे यार मुझे कोई इन भूतों से बचाओ अब डर्णे के कोई बात नहीं है अरे तुम कौन हो अब मैं हूँ सैंके और जो तुम गाड़ी चला रहे हो ये मेरी है अरे यार तो फिर ये भूत तुमारी गाड़ी के पीछे क्यों है अरे यार बोला ना वो डेकोरेशन है डेकोरेशन अरे क्या ये भूतों की डेकोरेशन है अरे यार हाँ ये रस्टी से बांजी हुए है बहुती अरा पतली रस्टी से जो कि दिखाय भी नहीं देती अरे अच्छा ऐसी बात है अरे तो फिल ठीक है अरे तुम ये मेरी गाड़ी को कैसे चला रहे हो अरे अभी मैं तुम्हारी गाड़ी के साथ में एक टेस्ट करने वाला हूँ अरे क्या करने वाले हो तुम शेंकी की गाड़ी के साथ में अरे अच्छा तुमारा नाम शेंकी है अरे यार हाँ मेरी गाड़ी के साथ में कुछ मत करना अरे टेस्ट तो होके ही रहेगा मैं ये पता लगाना चाहता हूँ कि तुमारी गाड़ी God level की कार है या नहीं अरे क्या God level की कार आज तक मुझे भी नहीं पता चला चलो टेस्ट करके देखी लेता हूँ अरे यार हाँ काली लटगे तुम टेस्ट कर सकते हो अरे काला लटगा किस को बुला मुझे गाइस बहुत याद गुस्ता आ रही है और गाइस ये कुटा कौन है अरे स्कूबी को कुटा बोला अबे क्या बोला स्कूबी अबे स्कूबी मेरे बच्पन के यार अरे यार चौब ये तुम हो क्या अपने मालक को समझा लो इसने स्कूबी को जो कि बूलता भी है, जो कि बोलता भी है, चॉप की तरह, अबे स्कूबी को कुता बोला, अबे स्कूबी को कुता भुला है, तुर्म अब इसको भी कुता है पर सकूबी को कुता बोलाने का नहीं समझया क्या चौप समझा ले अपने इस कलवे मालिक को अब इकलवे سमझ्या अरे दोस्तों इस चौप को तुम्हें घर चल के बताओंगा चौप चलो आज तुम मिर साथ में घर पे आरे आरे यह क्या तुम रेम से ग्रावगे के गाड़ी को अरे दोस्तो हम लोग रेम की उपर आ गए गाइस मुझे बिश्वास नहीं हो रहा है ये पहली कार है जो यहां तक पहुंची है बिल्कुल एंड तक अरे गई सिक्या ये तो अब दुबारा से पीछे जाने लग गई अब यार कलवे मुझे लगता है यही गोड लेवल की कार है इसको उपर पहुंचा गी रहना है हमे अरे दोस्तो ये तो नीचे जाती जा रही है अरे आरे शैंकी की गाड़ी को कुछ नहीं होना चाहिए अरे अरे ढ़ल लग रहा है चौप कुछ कर अरे अरे ये क्या हो गया अरे यार हम तो हवा में आगे चौप अबे इसको भी मुझे बचा मैं तो गिर रहा हूँ अरे दोस्तो चौप यहाँ पर गिर गया अरे गैस नहीं यहाँ पर तो चौप जिन्दा है अरे यार तो कल वे तुझे क्या लगा मैं यावा मर गया आरे शैंकी के गाड़ी को पिछका दिया आग ऐसे अरे सैंकी शोरी सोरी गैस यहाँ पर शैंकी की गाड़ी की हालत खराब हो गई है एक और बार यहाँ पर इसको टेस्ट करके देखूं क्या आरे नहीं अरे चलो ठीक है तो चौप बाई कहे दो अपने दोस्ते अभी मैं इनको वापस बीज रहा हूँ अब यहाँ कलोए थोड़ी दिर वेट कर लेता मेरा दोस्त मेरी बाई भी नहीं सुन पाया अरे आज चौप कोई बात नहीं हम तुमारे दोस्त स्कूबी से किसी और दिन मिल लेंगी पर गैस अभी ज़रूरी है गौड लेवल की कार को ढूड़ना और गैस मुझे लगता है ये वाली कार पका गौड लेवल की कार है अब यार हाँ कलोए चल देखते हैं क्या ये स्कूबी डूबी की काल से आगी निकल पाती है के नहीं अरे स्कूबी डूबी क्या है अब यार ये भी एक कार्टून है मेरा दोस्त भी कार्टून में काम कलता है अरे अच्छा और वो शैंकी उसका मालिक है क्या अब यार हाकलुए जैसे तु मेरा मालिक है ना शैंकी भी स्कूबी का मालिक है बल सैंकी बहुत ही अच्छा है वो उसको रोज बर्गर खलाता है और पिज़ा भी अरे चौप के बच्चे, गाइस ये चौप हमेशा मुझे दूसरे लोगों से केमपेर कलता रहता है अरे मैं तुमारी हैल्थ खराबना हो जा, इसलिए तो मैं रुखता हूँ अरे अभी चौप जादे उपर आ गई है, पर इसके बाद हमें जम भी लगाने पड़ेगी अरे क्या बोले तुमने, जम, अब यार हाकल वे, बहुत एक सामने अरे दोस्तों वहाँ पर तो एक सरकल रखा है, वहाँ तक हमें के जम लगानी पड़ेगी अब यार हाकल वे, अरे गैस ये वाली गाड़ी तो आदी भी नहीं पहुँच पाई लगता है गैस ये भी गौड लेवल की कार नहीं है आखिर कार गैस मुझे गौड लेवल की कार कम मिलेगी गैस हम लोगो कि इस वाली सरकल तक पहुँचना था अब यार हाँ, जो कार इस वाली सरकल पर पहुँच जाएगी वही होगी गौड लेवल की कार गाइस ये बात तो मैं भी मानता हूँ अगर कोई कार इतनी दूर से जंब लगा कि उस सर्गल तक महुँश सकती है तो गाइस वो सच में गौड लेवल कार होगी गाइस ऐसी कार तो मिले ज़रूर चाहिए इसलिए गाइस मैं इस वाली कार को भी अपग्रेड करने वाला हूँ अब यार कल वे तो जगे गाइस लेवल की कार क्यों चाहिए अरे वो वैस ऐसे ही अब यार दोस्तों मुझे पता है ये उस कार से चोरिया करेगा अरे तुम्हें क्या लगता है मैं एक चोर हूँ और यार हाँ अरे दोस्तों ये क्या बात तो यहाँ पर कार्स की हुई थी ये बैक कहां से आ गई अब यार कल वे यहाँ पर तेरी कार बैक में अपग्रेड हो गई है और अभी तुम्हें यहाँ पताल दे तुम्हेले कर इस बैक को टेस्ट अरे चॉप ठीक है गाईस मुझे लगता है चॉप यहाँ पर डर गया है क्योंकि गाईस इसको लगता है ये बैक रैम को नहीं कर पाएगी पर गाईस पता नहीं मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि इस बैक में कुछ तो दम है गाईस इस बैक के पीछे देखिए कितना जादा बड़ा बुष्ट लगा हुआ है और गाईस इस बैक के फीछे से पंक भी है जिसकी मज़ से ये काफी जादा लंबी चलांग लगा सकती है ये देखिए यहाँ पर मैं कितनी आसनी से लेंड कर गया और गाईस बुष्ट की भी पावल देखिए सच में गाईस मुझे तो लगता है यही गौड लेवल की बाईक है गाईस यहाँ तक तो यह बड़ी आराम से पहुच गई अभी गाईस देखना है यह कितनी ज़दा लंबी जम लगा सकती है तो गाईस मैंने यहाँ बेसके पंक को फैला लिया है और गाईस यह क्या यह तो गाईस काफी देखना आ गया गी लगता है यह पहुच जाएगी अरे यार लग गई मेरे अरे यार दोस्तो मैंने अच्छा हुआ हेलमट लगा रखा था वरना गाईस मेरे को ज़्यादा ही तेस लग जाती गाईस यह भी नहीं है गॉर्ड लेवल की कार मेरा मतलब बाईक अभी गाईस इसको भी मुझे अपग्रेड करना पड़ेगा पर गाईस मैं सोच रहा हूँ इसको अपग्रेड करके मुझे कारी मिलेगी या फिर बाईक मिलेगी गाइस ये तो अब मुझे पता चलेगा बुलेट करने के बाद ही दोस्तो इसलिए मैं हमेशा कार में चलना प्रैफर करता हूँ बाइक अगर कहीं पर ढुक जाए तो बहुत तिस लगजाती है अब यार करोए इस बाइक के साथ में एक और बाइ ट्राय कर ले अब यार कलोए ये तो मुझे भी लगता है अरे यार मेरी ले रुख जा अरे यार चॉप मैं नहीं रुखने वाला दोस्तों देखिए इस वाली कार में मिसाल और बुलिट्स दोन है कित्ती ज़ादा खतरना कार लग रही है ये अभ यार ये खतरना कार ही है ये तो मुझे सच में God Level कार लग रही है अरे चॉप सच में देखने से तो ये God Level कार ही लग रही है पर गैस हमें पता तब ही चलेगा जब ये इस पूरे रैम को पार कर लेगी और वहाँ पो सरकल पे जाके लेंड करेगी अब यार कल वे तुने बिलकुल ठीक बोला अब इस वाली कार को लेके रैम पे चला जा अरे ठीक है चॉप अरे गैस इसमें एक चीज तो मैंने भी नोटिस की इसके पीछे भी काफी ज़्यादा बड़ा बूस लगा हुआ है इसका मतलब इस वाली काड़ी को रैम में चड़ने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए अरे यार हाँ मुझे तो लगता है इसमें मिसाल भी है अरे यार हाँ चॉप तुमने बिलकुल ठीक पेचाना इस वाली कार में मिसाल भी है और गाइस ये देखिए इसको यहाँ पे चड़ने में बिलकुल भी मुश्किल नहीं हो रही है कितनी आराम से यहाँ पे चड़ पा रही है सच में गाइस ये कार बहुत ये खतर नाक है अरे यार हाँ चॉप बोट तो में बाल बाल बच गया अभी गाइस इस वाली कार को यहाँ से निकालना पड़ेगा अरे गाइस ये क्या यहाँ पे तो ये फस गई है अब यार कल वे ये क्या गॉड लेवल की कार फसा दी तूने अरे मैंने कुछ नहीं किया ये अपने आप ये उचल गई और फस गई गाइस तो त्यार हो जाईए में जम के लिए और गाइस ये मैंने लगा दी जम अब यार कल वे तू लेंड तो कर पाएगा ना अरे चॉप मुझे लगता तो ऐसा ही है अगर गाइस इस गॉड लेवल की कार है तो ये लेंड कर जानी चाहिए और गाइस यह देखिए यह यहाँ पर सरकल की उपर लेंड कर गई अब याँ तो भी तुने ठीक से लेंडिंग नहीं करवाई अरे याँ चॉप तुम चप करो दोस्तों यहाँ पर मुझे मिल गई है गॉर्ड लेवल की कार गाइस सच में यह कार भोती दे खदर नाक है और गाइस यह एंटी ना मुझे इस कार के अंदर ही मिला है पता नहीं गाइस यह क्या है खेर गाइस आप उसको छोड़िए गाइस अभी मैं आपको इस गॉर्ड लेवल कार की कुछ खासे दिखाता हूँ यह यहाँ पर बुलेट भी चला सकती है अब यार हाँ और मिसायल भी अरे अरहाँ गाइस सच में गाइस अगर यह वाली कार हो ना तो गाइस हम पताने कितनी सारी गेंग स्पा के लिए भारी पड़ेंगे और दोस्तों अगर आपको आज की वीडियो में मजा आया हो तो वीडियो को लैक ज़रूर कर देना और गाइस अपने भाई फ्रेंकलिन की मेनत के लिए सब्सक्राब का बिटन भी ज़रूर दबा देना अब यार हाँ दोस्तों और बेल आइकन को अलपे स्लेक कर देना बाई अरे चाप तुम घर चलो आज तुमने मेरी भादी अदर बिसती की है तो मैं तुम्हें घर चल के बताऊंगा